नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ग्रीन तक YouTube Channel में। दोस्तों आप लोगों को इस Video में देखने को मिल रहा है।
धान के खेत में छिड़काव कैसे करते हैं। देखिए धान के खेत में दवा छिड़काव कैसे करते हैं मशीन के द्वारा। ये देखिए किसान भाई जो है यहाँ पे दवाई छिड़काव का कार्यक्रम यहाँ पे कर रहे हैं धान के खेत में। ये धान के खेत में दवाई इस टाइम में इसीलिए किया जा रहा है क्योंकि धान जो है ये सूख रहा है, ठीक है। धान का पत्ता जो है बिल्कुल सूख रहा है क्योंकि इसमें कीड़ा लग चुका है। तो जब कीड़ा लग जाता है और धान जो है पीलापन हो जाता है, जैसे देखिए हम आपको जूम करके दिखा रहे हैं यहाँ पे धान, देखिए यहाँ पे पत्ता जो है पीला पीला हो गया और कुछ बहुत सारे जो है सूख भी चुका है। तो इसी को रोकथाम करने के लिए दवाई का छिड़काव किया जाता है ये आजकल। जैसे देखिए धान का पौधा कितना छोटा है, यहाँ पे आपको दिखाए, आपको देखिए जूम करके मैं दिखाता हूँ, ठीक है। ये धान का छोटा पौधा है और हम लोग, हम आप लोग को इसीलिए बता रहे हैं कि मतलब ये धान, मतलब ये धान में कीड़ा क्यों लग जाता है। धान में कीड़ा लगने का कारण यही है क्योंकि दिन रात जो है यहाँ पे बारिश हो रही थी। बिहार का ये सीन है, आपको पता ही है, मिथिला का, मिथिलांचल का सीन है, मधुबनी डिस्ट्रिक्ट का। तो दिन रात बारिश हो रही थी और ज़्यादा दिन तक पानी जो है यहाँ पे खेत में जमा रह गया। मतलब रोपनी के बाद नियम ये कहता है, रोपनी के बाद जो पानी एक बार जो है सूखना चाहिए खेत से, उसके बाद भले पानी पड़े तो अच्छा रहे, लेकिन धान में से खेत में से पानी जो है एक बार भी सूख नहीं पाया। और उसके बाद जो है अभी कारण ये हुआ कि ये धान जो है सूखने लगा है और पीलापन हो गया है। तो इसीलिए जो है इस दवाई का छिड़काव करते हैं ताकि हमारा ये जो धान जो है फसल ये बच जाए और पीलापन से फिर हरे भरे जो है हो जाए। तो ये है मिथिला मिथिला का सीन जो मधुबनी डिस्ट्रिक्ट में है। ये किसान भाई यहाँ पे देखिए पीठ पे मैं थोड़ा जूम करके दिखा रहा हूँ, पीठ पे जो है दवाई का कंटेनर टिंगाए हुए हैं, लादे हुए हैं, जबकि 16 लीटर जो है इसमें दवाई जो है कंटेन करता है, ठीक है, स्टोर करता है 16 लीटर। और इसमें दवाई का जो है छिड़काव, जो दवाई जो मिलावट होता है उसमें चार तरह का दवाई जो है मिलावट होता है, ठीक है। दवाई का मिलावट का जो है नाम हम आपको बता देते हैं कि इसमें है मैकाम्बा, एक तो है मैकाम्बा और एक जो है हम आपको बता दें, देखिए इसमें दवाई जो है एक है न्यूट्रीफास्ट, एक है अनिका, एक है मैकाम्बा, एक है वोल्गा। ये चारों दवाई है जो इसमें मिला के छिड़काव करते हैं। तो हम आपको दिखा देते हैं, ये फ़ोटो ज़रा इसमें हम लोड कर देते हैं, आपको दिखाते हैं दवाई कि ये कौन-कौन सा दवा है। जैसे देखिए,
जैसे देखिए यहाँ पे चारों दवाई का नाम यहाँ पे जो छिड़काव करे मिला के वो शो कर रहा है, जैसे न्यूट्रीफास्ट, अनिका, मैकाम्बा और वोल्का, चारों। देखिए।
देखिए, और ये आप एक चीज़ और मैं दिखा रहा हूँ आप लोगों को कि गांव के जस्ट साइड में ये हमारा खेत है, जो नज़दीकी सबसे ज़्यादा नज़दीकी खेत है और चारों तरफ आज के डेट में हरा ही हरा दिख रहा है। यहाँ पे हरा भरा पूरे दिख रहा है। देखिए मैं चारों तरफ घुमा घुमा के थोड़ा सा दिखा दे रहा हूँ आपको। सूर्यास्त जो है होने पे है। देखिए कितनी खूबसूरत दृश्य यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ठीक है, देखिए, और ये दवा छिड़काव का कार्यक्रम फिर से यहाँ पे देखिए स्टेप बाय स्टेप थोड़ा सा दिखा रहा हूँ मैं जूम करके, कितने बारीकी से लाइन बाय लाइन जो है यहाँ पे ध्यान रखना पड़ता है कि हमने कहाँ तक छिड़काव किया है, फिर कहाँ से हमें टर्न करना है। जैसे ये साइड से यहाँ से लेके यहाँ तक बीच में छिड़काव करते करते आ गए हैं और अब जो है यहाँ पे ये देखिए, जिसको पानी रोकने के लिए मेड़ कहते हैं, आड़ी कहते हैं, ये देखिए यहाँ पे है। यहाँ तक छिड़काव करेंगे, फिर यहाँ से टर्न लेंगे, फिर यहाँ से छिड़काव करेंगे। देखिए कितने अच्छे तरीके से ये बैटरी वाली मशीन है, बैटरी लगी हुई है, सिर्फ एक बार बटन दबाना होता है और मशीन अपने आप जो है काम यहाँ पे करती रहती है। सिर्फ हाथ को जो है जितना लंबा हाथ है उस हिसाब से आप डिस्टेंस यहाँ पे बना सकते हैं और वहाँ पे छिड़काव कर सकते हैं यहाँ से वहाँ किनारा लगा के। देखिए देखिए ये मशीन आवाज़ कर रहा है, लेकिन इतनी इतनी स्लो में, स्लो मोशन में आवाज़ कर रही है कि आपको आवाज़ पता नहीं चलेगा, लेकिन दवाई का छिड़काव आराम से हो रहा है। एक मतलब जो है एक गैलन में एक, एक लीटर जो है, एक गैलन जो है जिसमें सोलह लीटर पानी वो आता है पानी, तो दवाई जो है सोलह लीटर हो गया। सोलह लीटर जो है आप दो कट्ठा में आराम से छिड़काव कर सकते हैं। कट्ठा हमारे मिथिलांचल में मधुबनी डिस्ट्रिक्ट के तरफ जो है मिथिलांचल में कट्ठा जो है होता है बीस धूर का एक कट्ठा होता है। और दोस्तों आप लोग कहीं कहीं और है कि मतलब कहीं के थोड़ा सा डिफरेंट डिफरेंट होता है, छोटी बड़ी खेत होता है कट्ठा के एरिया वाइज। तो हम लोग का जो है बीस धूर का एक कट्ठा होता है, जो दो कट्ठा में सोलह लीटर आराम से छिड़काव कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये छिड़काव और ये मिलावट जो है पसंद आया हो। तो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, ताकि हर किसान भाई के पास ये वीडियो जा सक जा सके और जिनकी ज़रूरत है तो ये मशीन और प्लस जो है यहाँ पे दवाई वगैरह छिड़काव कार्यक्रम कर सके। और मैं बता दूँ ये मशीन जो है चार हज़ार के आसपास आता है, जो आप आराम से बीज भंडार में जो भी जहीं के जहाँ कहीं बीज भंडार है वहाँ से आप इजीली आप उपलब्ध कर सकते हैं।